Very very good morning students of class eighth. Students, कक्षा आठ के बच्चों, आज हम आपको आपके आमोदनी पुस्तक से पाठ नंबर नौ का, पाठ नंबर नौ का वीडियो डालेंगे बच्चों, मिठाई वाला। पाठ का नाम है मिठाई वाला। तो देखिए, हम लोग पाठ नौ पर चलते हैं। पाठ का नाम है मिठाई वाला। हम आज इस पाठ को पढ़ेंगे। इस पाठ में स्टूडेंट्स एक मिठाई बेचने वाला है, जिसके विषय में पूरी कहानी है। उसके जीवन में ऐसी क्या घटना हुई थी, उसने ये काम कैसे शुरू किया है, आदि आदि इसमें बताया गया है। तो चलिए हम लोग इस पाठ पर फोकस करते हैं और हम इस पाठ का वीडियो बनाते हैं। आप इस वीडियो को देखिएगा और पढ़िएगा, ठीक है। पाठ का नाम है मिठाई वाला। भावनात्मक कहानी है ये। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बच्चों को ये सिखाना चाहिए कि कैसे सोचें, ना कि क्या सोचें। इस पाठ में ये बात भी बताई गई है कि बच्चों को कैसे सोचना चाहिए, क्या सोचना चाहिए, इस चीज़ को नहीं बताने की ज़रूरत है, कैसे सोचना चाहिए वो बताना ज़रूरी है। तो ये आपका है पाठ। बहुत ही मीठे स्वरों के साथ वह गलियों में घूमता हुआ कहता, बच्चों को बहलाने वाला खिलौने वाला। अधूरे वाक्य को वह ऐसे विचित्र किंतु मीठे स्वर में गा कर कहता कि सुनने वाले एक बार अस्थिर हो उठते। कहने का तात्पर्य है कि उसके आवाज़ में ऐसा सम्मोहन था और ऐसी मतलब दर्द या भावना छिपी थी कि उसकी आवाज़ को सुनकर कोई भी अस्थिर हो उठता था। उसके स्नेहाभिषिक्त कंठ से फूटा हुआ गान सुनकर निकट के मकानों में हलचल मच जाती थी। स्नेहा अभिषिक्त, स्नेह से भरा हुआ, स्नेह में डूबा हुआ। कंठ, कंठ माने गला, गले से जो उसकी आवाज़, गाने की आवाज़ आती थी, जो सुनते थे लोग, तो आसपास के मकानों में हलचल मच जाती थी। छोटे छोटे बच्चों को अपनी गोद में लिए हुए युवतियाँ चिकों को उठाकर छज्जों पर से नीचे झांकने लगती थी। इतना आकर्षण था उसकी आवाज़ में। गलियों और उनके आसपास छोटे छोटे उद्यानों में खेलते और इठलाते हुए बच्चों का झुंड उसे घेर लेता था और तब तक खिलौने वाला वहीं कहीं बैठकर खिलौनों की पेटी खोल देता। जब सारे बच्चे उसे घेर लेते थे तो वो वहीं कहीं बैठकर खिलौने की पेटी खोल देता था। <clears throat> बच्चे खिलौने देखकर पुलकित हो उठते थे, खुश हो जाते थे। वे पैसे लाकर खिलौनों का मोल भाव करने लगते थे और घर जाके वो दो पैसे लाते थे और खिलौने ये वाला लेना है, ये वाला लेना है, कितने का है, इतने का दे दो, इस तरह से मोल भाव करते थे, उनसे पूछते थे। और बच्चे छोटे होते हैं, तोतले होते हैं, उसमें कोई पूछता, इसका दाम क्या है? और इसका और इसका। खिलौने वाला बच्चों को देखता, उनकी नन्ही नन्ही उंगलियों और हथेलियों से पैसे ले लेता और बच्चों की इच्छा अनुसार उन्हें खिलौने दे देता। खिलौने लेकर भी फिर बच्चे उछलने कूदने लगते और फिर खिलौने वाला उसी प्रकार गा कर कहता, बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। बच्चे खिलौने लेके जाते, उछलने कूदने लगते और खिलौने वाला फिर अपना वही उसी तरह से गाने लगता है। सागर की हिलोर की भांति उसका यह मधुर गान गली भर के मकानों में इस ओर से उस ओर तक लहराता हुआ पहुँचता और खिलौने वाला आगे बढ़ जाता। मतलब उसकी आवाज़ में, उसके बेचने के तरीके में और उसके जो गाता था वो गा गा कर भी इतना मिठास, इतना अपनापन, इतनी अपनत्व थी कि सभी को मोह लेता था वो। राय विजय बहादुर के बच्चे भी एक दिन खिलौने लेकर घर आए। वे दो बच्चे थे, चुन्नू और मुन्नू। चुन्नू जब खिलौने से, खिलौने ले आया तो बोला, मेला घोला कैसा छुंदल है। उस खिलौने खेलते हुए बच्चे जैसे अपनी तोतली आवाज़ में बोलते हैं, ऐसे बोल रहे थे। मुन्नू बोला, ओ देखो, मेला हाथी कितना सुंदर है। दोनों अपने हाथी घोड़े लेकर घर भर में उछलने लगे। इन बच्चों की माँ रोहिणी कुछ देर तक खड़े खड़े इनका खेल निहारती रही। अंत में दोनों बच्चों को बुलाकर उसने उनसे पूछा, अरे ओ चुन्नू मुन्नू, ये खिलौने तुमने कितने के लिए हैं? मुन्नू बोला, दो पैसे में खिलौने वाला दे गया। रोहिणी सोचने लगी। रोहिणी जो उसकी माँ थी वो सोचने लगी, इतने सस्ते कैसे दे गया? दो पैसे में इतना बढ़िया खिलौना दे गया, वो कैसे दे गया? उसे बिलीव नहीं हो रहा था, विश्वास नहीं हो रहा था। यह तो वही जाने, लेकिन दे तो गया ही है, इतना तो निश्चित ही है। एक जरा सी बात ठहरी, रोहिणी अपने काम में लग गई। फिर भी उसे इस पर विचार करने की आवश्यकता ही भला क्यों पड़ती? ऐसा उस समय उसने सोचा, क्योंकि उस समय उसने ध्यान दिया। बाद में फिर वो अपने काम में लग गई, आई गई बात ऐसी रह गई। <coughs> छः महीने बाद नगर भर में दो ही चार दिनों में एक मुरली वाले के आने का समाचार फैलने लगा, फैल गया। लोग कहने लगे, भाई वाह, मुरली बजाने में एक ही उस्ताद है। मुरली बजाकर गाना सुनाकर वह मुरली बेचता भी है, वो भी दो दो पैसों में। भला इसमें उसे क्या मिलता होगा? मेहनत भी तो ना आती होगी। फिर वो छः महीने बाद वही खिलौने वाला मुरली बेचने लगा था और उसके मुरली बेचने का वही तरीका, वही मिठास और मुरली इतनी बढ़िया बजाता था कि लोग खिंचे चले आते थे और मुरली भी वो मात्र दो दो पैसे में दे देता था। एक व्यक्ति ने पूछा, कैसा है वह मुरली वाला? मैंने तो नहीं देखा। उत्तर मिला, उम्र तो अभी उसकी अधिक न होगी, यही तीस चालीस का होगा। दुबला पतला गोरा युवक है। बीकानेरी रंगीन सोफा सॉरी, रंगीन साफा बांधता है। वही तो नहीं जो पहले खिलौना बेचा करता था? क्या वह पहले खिलौने भी बेचता था? हाँ जी, हुलिया तुमने बतलाया, वह भी ऐसा ही था। तो वही होगा, पर भाई मैं वह, पर भाई है वह उस्ताद। प्रतिदिन इसी प्रकार इस मुरली वाले की चर्चा होती। नगर की प्रत्येक गली में उसका मधुर स्वर, मृदुल स्वर सुनाई देता। बच्चों को बहलाने वाला मुरली वाला। रोहिणी ने मुरली वाले को का यह स्वर सुना, तुरंत ही उसे खिलौने वाले का स्मरण हो आया, क्योंकि स्वर में वही सिमिलरिटी थी, मतलब उसे लगा कि वही है। उसने मन ही मन कहा, खिलौने वाला भी इसी तरह गाकर खिलौने बेचा करता था। रोहिणी उठकर अपने पति विजय बाबू के पास गई, बोली, जरा उस मुरली वाले को बुलाओ तो चुन्नू मुन्नू के लिए मुरली ले लूँ। क्या जाने यह फिर इधर आए या ना आए, वे भी लगता है पार्क में खेलने निकल गए हैं। विजय बाबू समाचार पत्र पढ़ रहे थे। उसी तरह उससे लिए दरवाजे पर आकर मुरली वाले से बोले, क्यों भाई, किस तरह दी देते हो मुरली? किसी को टोपी गले में गिर पड़ी, किसी की टोपी गली में गिर पड़ी, किसी का जूता पार्क में ही छूट गया और किसी की सोथनी अर्थात पजामा ही ढीला होकर लटक गया। जो बच्चे वहाँ खेल रहे थे वो सब ऐसे भागे कि <laughs> किसी का जूता निकल गया, किसी की पजामा ही खिसक गया। तो यहाँ पे लेखक ऐसे बता रहा है कि उसके गाने में, उसकी आवाज़ में इतना आकर्षण, इतनी मिठास थी। इस तरह दौड़ते हाँफते हुए बच्चों का झुंड आ पहुँचा। एक स्वर से बोला उठे, अम्बी लेंदे मुरली।
और हम भी लेंगे मुरली। बच्चे अपनी तोतली आवाज़ में हम भी लेंगे, हम भी लेंगे करने लगे। मुरली वाला गदगद हो उठा, बोला, सबको देंगे भैया, लेकिन जरा रुको, जरा ठहरो, एक एक को लेने दो। अभी इतनी जल्दी हम लौट थोड़े ही जाएँगे, बेचने तो ही आए हैं और हैं भी इस समय मेरे पास एक दो नहीं पूरी सत्तावन। हाँ। क्या बाबूजी, क्या पूछा था आपने, कितने में दी? दी तो तीन तीन पैसे के हिसाब से हैं, पर आपको दो दो पैसे में दे दूँगा। किसने कहा? मुरली वाले ने। अब आगे देखिए, जैसा ग्राहक दुकानदार से कहता है, उसे लगता है, <laughs> ग्राहक को लगता है कि दुकानदार बिना मुनाफा कमाए सामान नहीं देता, लेकिन इसके साथ तो दूसरी ही घटना थी। ये दुकानदार नहीं था, ये फेरी वाला नहीं था, ये तो अपने आप को इंगेज करने के लिए, अभी आप आगे पढ़ेंगे इसमें तो देखिए वो बताएगा। विजय बाबू भीतर बाहर दोनों रूपों में मुस्कुरा दिए, मन ही मन कहने लगे, कैसा ठग है, देता सबको इसी भाव होगा, पर मुझ पर एहसान लाद रहा है। फिर बोले, तुम लोगों को झूठ बोलने की आदत ही होती है, देते होंगे सभी को दो दो पैसे में, परेशान का बोझ मेरे ऊपर लाद रहे हो। मुरली वाला एकदम असहज हो उठा, उसे ये बात अच्छी नहीं लगी विजय बाबू की। बोला, आपको क्या पता बाबूजी की इनकी असली लागत क्या है, यह तो ग्राहकों का दस्तूर है। यह ग्राहकों का दस्तूर होता है कि दुकानदार चाहे हानि उठाकर चीज़ क्यों ना बेचे, पर ग्राहक यही समझते हैं कि दुकानदार मुझे लूट रहा है। आप भला काहे को विश्वास करेंगे, लेकिन सच पूछिए तो बाबूजी, असली दाम तो दो ही पैसा है, आप कहीं से भी खरीद लें, पैसों में से मुरलियाँ नहीं पा सकते। मैंने तो पूरी एक हज़ार बनवाई, तब मुझे इस भाव पड़ी हैं। विजय बाबू बोले, अच्छा मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से दो निकाल दो। दो मुरली उसने, मुरली वाले ने निकाल के उन्हें दी। दो मुरलियाँ लेकर विजय बाबू फिर मकान के भीतर पहुँच गए। मुरली वाला देर तक उन बच्चों के झुंड में मुरलियाँ बेचता रहा। उसके पास कई रंग की मुरलियाँ थीं। बच्चे जो रंग पसंद करते उन्हें मुरली उसी मुरली वाला उसी रंग की मुरली निकाल देता। यह बड़ी अच्छी मुरली है, तुम यही ले लो बाबू। राजा, तुम्हारे लायक तो बस यह है। हाँ भैया, तुमको वही देंगे, ये लो। तुमको वैसे नहीं चाहिए, ऐसी चाहिए, यह नारंगी रंग की अच्छा यही लो, पैसे नहीं हैं। अच्छा अम्मा से पैसे ले आओ, मैं अभी बैठा हूँ। तुम ले आओ पैसे। अच्छा ये लो, तुम्हारी लिए मैंने पहले से ही निकाल रखी थी, तुमको पैसे नहीं मिले। ये बच्चों को जैसे वो निकाल निकाल के दे रहे हैं और बच्चे जैसे पैसे ला रहे हैं और कोई मायूस हो रहा है उसे दादी के पास उनके भेजने पैसे लेने, तो ये बच्चों के बीच किस तरह से मुरली वाला दे रहा था, मुरली बेच रहा था, ये इसमें दिखाया गया है संवाद। तुमको पैसे नहीं मिले, तुमने अम्मा से ठीक तरह से मांगे नहीं होंगे। धोती पकड़ कर पैसे मांगो, लिपट कर अम्मा से पैसे मांगे जाते हैं बाबू। हाँ फिर जाओ, आपको इस बार अब की बार मिल जाएँगे, दुअन्नी है। तो क्या हुआ, यह छह पैसे वापस लो, ठीक हो गया हिसाब, मिल गए पैसे। देखा मैंने कैसी तरकीब बताई। <clears throat> उनसे बच्चों से बात कर करके मुरली वाला खूब खुश हो रहा है। अच्छा अब तो किसी को नहीं लेना है, सब ले चुके, तुम्हारी अम्मा के पास पैसे नहीं है। अच्छा तुम भी यह लो। अच्छा तो अब मैं चलता हूँ। जिस बच्चे को पैसा नहीं मिला उसे भी उसने ऐसे ही दे दिया। इस तरह मुरली वाला फिर आगे बढ़ गया। आज अपने मकान में बैठी हुई रोहिणी मुरली वाले की सारी बातें सुनती रही। आज भी उसने अनुभव किया, बच्चों के साथ इतने प्यार से बातें करने वाला फेली वाला पहले कभी नहीं आया। फिर यह सौदा भी कैसा सस्ता बेचता है, भला आदमी जान पड़ता है। समय की बात है जो बेचारा इस तरह मारा मारा फिरता है। पेट जो ना कराए सो थोड़ा। उसी समय मुरली वाले का क्षीण स्वर निकट की गली में से सुनाई पड़ा। बच्चों को बहलाने वाला मुरली वाला। रोहिणी उसे सुनकर मन ही मन कहने लगी, और स्वर कैसा मीठा है इसका। बहुत दिनों तक रोहिणी को मुरली वाले का यह मीठा स्वर और उसके बच्चों के प्रति वे स्नेहाभिषिक्त बातें याद आती रहीं। धीरे धीरे उसकी स्मृति भी क्षीण हो गई। आठ मास बाद सर्दी के दिन थे। रोहिणी स्नान करके अपने मकान की छत पर चढ़कर आजानुलंबित केश राशि को सुखा रही थी। गीले लंबे बालों को वो अपने सुखा रही थी। समय नीचे की गली में सुनाई पड़ा, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। उस समय नीचे से फिर आवाज़ आई, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। मिठाई वाले का स्वर उसके लिए चिर परिचित था, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही उसने मुरलियाँ बेची थी। झट से रोहिणी नीचे उतर आई। उस समय उसके पति मकान में नहीं थे।
हाँ उसकी वृद्ध दादी थी। रोहिणी उसके निकट जाकर बोली, दादी, चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई ले लो। मैं चलकर उसे बाहर चलकर ठहराओ तो मैं इधर से जाऊँ, कोई आता न हो, जरा हट कर मैं भी चिक्की ओट में बैठी रहूँगी। दादी उठकर कमरे में आकर बोली, ये मिठाई वाले इधर आना। मिठाई वाला निकट आ गया, बोला, कितनी मिठाई दूँ माँ? ये नई तरह की मिठाइयाँ हैं, रंग बिरंगी, कुछ खट्टी, कुछ कुछ मीठी, जायकेदार, बड़ी देर तक मुँह में टिकती हैं, जल्दी नहीं घुलती। बच्चे इन्हें बड़े चाव से चूसते हैं। इन गुणों के सिवाय ये खांसी भी दूर करती हैं। इत कितनी दूँ? चपटी और गोल हैं, पैसे की सोलह देता हूँ। उसने कहा, एक पैसे की सोलह देता हूँ। दादी बोली, सोलह तो बहुत कम होते हैं, भला पच्चीस दो तो तो देते? मिठाई वाला, नहीं माँ, अधिक नहीं दे सकता, इतनी भी कैसे देता हूँ? यह अब मैं तुम्हें क्या मतलब वो दादी को बोला कि अब आपको क्या बताऊँ मैं कि इतनी भी मैं जो सोलह दे रहा हूँ, ज़्यादा ही दे रहा हूँ अपना नुकसान करके, क्योंकि मुझे तो फेरी वाला बनना ही नहीं था। हम तो बच्चों में टाइम पास करके लिए उसके अंदर में ये बातें हैं, इसलिए वो क्या कह के छोड़ देता है। खैर मैं अधिक ना दे सकूँगा। रोहिणी दादी के पास ही बैठी थी। बोली, दादी फिर से काफ़ी सस्ती दे रहा है। दादी फिर भी काफ़ी सस्ती दे रहा है, चार पैसे की ले लो, ये पैसे रहे। रोहिणी ने दादी को पैसे दिए कि ये पैसे हैं, मिठाई ले लो। मिठाई वाला मिठाइयाँ गिनने लगा। रोहिणी ने दादी से कहा, दादी इससे पूछो, तुम शहर में और भी कभी आए थे या पहली बार आए हो? यहाँ के निवासी तो तुम हो नहीं। रोहिणी के अंदर उत्सुकता थी, पहले भी वो इसकी आवाज़ सुन चुकी थी जानने की कि ये वही आदमी है क्या, इसलिए उसने दादी से कहा, इससे मालूम करो। दादी ने इस कथन को दोहराने की चेष्टा की ही थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया, पहली बार नहीं, और भी कई बार आए आ चुका हूँ। रोहिणी चिक्की आड़ में से बोली, पहले यही मिठाई बेचते हुए आए थे या और कोई चीज़ लेकर? वो जानना चाह रही थी कि ये वही मुरली वाला है, खिलौने वाला है या ये दूसरा है। मिठाई वाला हर्ष संशय विस्मय आदि भावों में डूब कर बोला। उसे खुशी भी हुई, संशय भी हुआ, आश्चर्य भी हुआ और फिर वो बोला, इससे पहले मुरली लेकर आया था और उससे भी पहले खिलौने।
लेकर। रोहिणी का अनुमान ठीक निकला। अब तो वह उसमें और भी कुछ बातें पूछने के, उससे और भी कुछ बातें पूछने के लिए अस्थिर हो उठी। मतलब उसके अंदर उत्सुकता होने लगी कि इससे और भी कुछ पूछा जाए। फिर वह बोली, इन व्यवसायों में भला तुम्हें क्या मिलता होगा? कि ये जो तुम फेरी लगा के बेच रहे हो, इसमें तुम्हें भला क्या मिलता है? इतनी मेहनत करते हो। बोला, मिलता भला क्या है? यही खाने भर को मिल जाता है, कभी नहीं भी मिलता है, पर हाँ संतोष, धीरज और कभी कभी असीम सुख की प्राप्ति होती है, और यही मैं चाहता हूँ। सो कैसे? रोहिणी बोली। उसने जब कहा कि मुझे सुख आनंद इसमें मिलता है, तो रोहिणी ने कहा कि वो कैसे? अब खर्च लगाने वालों क्यों चर्चा करूँ, उन्हें आप जाने ही दो। वो कह रहा है कि अब बीती बात को क्या चर्चा करूँ, उन्हें जाने दो, क्योंकि उसके साथ जो हैपनिंग हुई थी वो नहीं बताना चाह रहा, उन्हें आप जाने ही दो। उन बातों को सुनकर आपको दुख ही होगा, क्योंकि उसके साथ दुखद घटना घटी हुई थी। जब इतना बताया है तो मैं भी बता दो और भी बता दो, मैं बहुत उत्सुक हूँ, तुम्हारा हर्जा ना होगा, मिठाई मैं और भी कुछ ले लूँगी। उसने कहा रोहिणी ने कि तुम ये मत सोचो कि तुम्हारा नुकसान होगा, तुम मिठाई नहीं बेच पाओगे, मैं और भी मिठाई ले लूँगी, लेकिन जब इतना तुमने बताया है तो अब आगे और भी बताओ कि इसके पीछे क्या बात है जो तुम फेरी लगाकर बेचते हो। गंभीरता के साथ मिठाई वाले ने कहा, मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित आदमी था। मकान, व्यवसाय, गाड़ी, घर, नौकर चाकर सभी कुछ था। स्त्री थी, छोटे छोटे दो बच्चे भी थे, मतलब मेरी पत्नी थी और मेरे दो बच्चे थे। मेरा वह सोने का संसार था। मेरा वो जो जीवन था बिल्कुल सोने जैसा था। पत्नी, बच्चे, घर बार, नौकर चाकर, गाड़ी घोड़ा सब। बाहर संपत्ति का वैभव था और बच्चे ऐसे जैसे सोने के सुंदर सजीव खिलौने, बड़े प्यारे बड़े सुंदर हमारे दोनों बच्चे सोने जैसे। उनकी अटखेलियाँ उनकी अटखेलियाँ के मारे घर में कोलाहल मचा रहता था। समय की गति विधाता की लीला, पर ऐसा समय आया और विधाता की ऐसी लीला रही कि अब कुछ भी नहीं है, न बच्चे हैं न पत्नी है, है ना। फिर वो कह रहे हैं, दादी प्राण निकले तो नहीं, निकाले तो नहीं निकले। कि इतना दुखाने पर भी हमने सोचा कि प्राण निकल जाएँगे पर नहीं निकले। कहने का तात्पर्य है कि आदमी चाह के मर भी नहीं सकता है। इसलिए अपने इन बच्चों की खोज में निकला हूँ। तो मैं अपने उन छोटे दोनों बच्चों की खोज में निकला हूँ कि इन्हीं बच्चों में वो कहीं पैदा हुए होंगे, इन्हीं में होंगे। वे अब अंत में होंगे तो वे सब अंत में होंगे तो यहीं कहीं, आखिर कहीं ना कहीं जन्मे ही होंगे। इस तरह रहता तो घुट घुट कर मर जाता। कि मैंने सोचा कि इन बच्चों में ही उनका भी जन्म हुआ होगा, कहीं ना कहीं तो पैदा ही हुए होंगे तो इन बच्चों में को देखने के लिए, इन बच्चों में टाइम व्यतीत करने के लिए मैंने ये काम चुना। फिर कह रहे हैं, अगर मैं ऐसा ना करता तो मैं घर में घुट घुट कर मर जाता दुख में। इस तरह सुख संतोष के साथ मरूँगा। इस तरह के जीवन में कभी कभी अपने उन बच्चों की एक झलक सी मिल जाती है। और ये जब मैंने काम चुना है, इसमें हमें अपने बच्चों की झलक मिल जाती है, क्योंकि जब ये बच्चे आते हैं तो हमें लगता है इन्हीं में कहीं हमारे बच्चे भी जन्मे हैं, ऐसा जान पड़ता है। वैसे ही इन्हीं में उछल उछल कर हंस हंस कर खेल रहे हैं। पैसों की कमी थोड़ी ही है, आपकी दया से तो काफ़ी है। जो नहीं है, इस तरह उसी को पा जाता हूँ। पैसे बहुत हैं मेरे पास, पैसे कोई कमी नहीं है। जो नहीं है अर्थात मेरे पास बच्चे नहीं हैं, बच्चों का स्नेह नहीं मिल पाता, उन्हें प्यार नहीं कर पाता हूँ तो वो मैं इस तरह पाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसा जान पड़ता है वे इन्हीं में आ, पा जाता हूँ। पैसों हाँ, फिर क्या कह रहे हैं? जो नहीं है वो इसी तरह पा जाता हूँ। रोहिणी ने अब मिठाई वाले की ओर देखा। देखा तो उसकी आँखें आंसुओं से तर थीं और जब उसने इतनी स्टोरी सुनाई तो रोहिणी ने उसकी तरफ़ देखा देखा कि उसकी आँखें आंसुओं से भीगी हुई थीं। उसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए। रोहिणी से लिपट कर उसका आंचल पकड़ कर बोले, वो रोहिणी से लिपट गए और उसका आंचल पकड़ कर बोले, अम्मा मिठाई मुझसे लो। उन्होंने कहा, ये लो मुझसे लो। कहकर तत्काल कागज़ की दो पुड़िया मिठाइयों से भरी मिठाई वाले ने चुन्नू मुन्नू को दे दी। तत्काल उन्होंने कागज़ की दो पुड़िया बनाई और मिठाई वाले से चुन्नू मुन्नू को दे दी। रोहिणी ने भीतर से पैसे फेंक दिए। मिठाई वाले ने पेटी उठाई और कहा, अब इस बार ये पैसे न लूँगा। दादी बोली, अरे अरे, ना ना, अपने पैसे लिए जा भाई। वो बोला कि पैसे नहीं लूँगा इस बार और पेटी उठा के जाने लगा, पर दादी बोली कि नहीं नहीं, ये अपने पैसे ले जा भाई। तब तक आगे फिर से आवाज़ सुनाई पड़ी। उसी प्रकार मधुर मधुर स्वर में बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। कहने का तात्पर्य है कि हर व्यक्ति के जीवन का एक ही वो नहीं होता है। जैसे इसने इस काम को न कि अपने लाभ के लिए, न कि अपनी कमाई के लिए चुना, उसने केवल अपने बच्चों को इन बच्चों में देखना चाहा, महसूस करना चाहा और उनके उनको अपना वात्सल्य, स्नेह देना चाहा। तो बच्चों, ये मिठाई वाले की कहानी हमें हम हमारे जीवन में प्रेम और अपनत्व का ही सबसे अधिक महत्व है। कहने का तात्पर्य है कि जीवन में अगर प्रेम है, अपनत्व है तो सब कुछ है, वरना पैसे, रुपए सब ऐसे ही बच्चों रखे रह जाते हैं। अब आपका ये आ गया एक्सरसाइज, ठीक है? एक्सरसाइज में आप ये नीचे यहाँ पे वर्ड मीनिंग है बच्चों, तो आपको लर्न करना है। ये आपका एक्सरसाइज आ गया। एक्सरसाइज में आप देखेंगे फ़र्स्ट क्वेश्चन जो है ये प्रश्न उत्तर है, तो इसके उत्तर हम लास्ट में आपको देंगे, ठीक है? अब आप रिक्त स्थान देखिए, विजय बाबू यहाँ पे भीतर बाहर भरेंगे और सेकंड पार्ट में खिलौने भरे जाएँ लिखा जाएगा। मुरली बजाने में एक ही डैश है, उस्ताद भरा जाएगा यहाँ पर। मीठे स्वर के साथ वह डैश में घूमता रहता है गलियों में। मैं अपने नगर का एक डैश आदमी था, प्रतिष्ठित। अब आप क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थ्री आप देखेंगे, सही उत्तर पर हमें सही का चिन्ह लगाना है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी, फिर राम कुमार वर्मा और फिर भगवती प्रसाद वाजपेयी। तो भगवती प्रसाद वाजपेयी पे हम टिक कर देंगे। फिर आया पार्ट में नगर भर में दो ही चार दिनों में किसके आने का समाचार फैल गया? मुरली वाले का। मुरली वाले के सामने टिक कर देंगे। मुरली वाला मुरली कितने पैसे की बेच रहा था? एक पैसे की, दो पैसे की और तीन पैसे की। तो दो पैसे जहाँ लिखे हैं बच्चों वहाँ उसके सामने टिक कर देंगे। कौन मिठाई वाले की सारी बातें सुनती रही? रोहिणी, मोहिनी, सोहिनी। रोहिणी के आगे टिक करना है। और फिर है मिठाई वाला किसमें अपने बच्चों की झलक देखता था? तो देखिए इसमें हम दूसरे के बच्चों में, ठीक है, क्योंकि उसके अपने बच्चे तो खुद के थे नहीं। सही पर हमें सही का चिन्ह लगाना है और गलत पर गलत पर। बच्चे खिलौने देखकर पुलकित हो उठते हैं, इसमें हम सही का चिन्ह लगाएँगे, ये सही है। अब हम बच्चों नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। फिर देखिए आप, राय विजय बहादुर भी एक दिन खिलौने लेकर घर आए, ये आपका सही है।
मुरली वाला पहले एक साधन संपन्न परिवार था, ये सही है। बच्चों, ख वाला गलत है, ग वाला सही है। मुरली वाला बच्चों पर क्रोधित हो उठा, गलत है। फिर मुरली वाला बहुत दयालु व्यक्ति था, सही है। ग और अंगा सही है, ख और घ गलत है। अब भाषा बोध पर आ जाइए। भाषा बोध में फ़र्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, विलोम शब्द। अधूरा, पूरा, अस्थिर, स्थिर, युवती, युवक, फिर स्मरण, विस्मरण, मृदुल, कठोर, ढीला, सख्त। फिर आता है आपका सेकंड, निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद करने हैं। इच्छा अनुसार, इच्छा प्लस अनुसार, ठीक है। अतिशय, अति प्लस शय, ठीक है। फिर स्नेहाभिषिक्त, स्नेह प्लस अभिषिक्त, जगत प्लस ईस, जगदीश। और फिर पर्यायवाची आता है वैभव का दौलत धन संपत्ति, स्नेह का होगा प्रेम और अनुराग, मधुर का होगा प्यारा और आकर्षक, मृदुल का होगा मधुर, नजाकत, मीठा, दयालु। ये हो गया आपका बच्चों पेज, नेक्स्ट पेज जिसपे भाषा बोध है। अब हम लोग आते हैं उसके नेक्स्ट पेज पर। इसमें आप देखिए, इसमें क्या है, इसमें ये तो मौखिक है, उच्चारण करने का है, मीन्स प्रोनाउंस करने का, लेकिन उसी के नीचे मौखिक क्वेश्चंस हैं बच्चों, ये प्रश्न हैं, इनके उत्तर देखना पड़ेगा ना। मिठाई वाला अंत में नगर में क्या बेचने आया था? मिठाई बेचने आया था। मिठाई वाला बच्चों से प्रेम क्यों करता था? क्योंकि उसके अपने बच्चे मर गए थे, ठीक है। फिर इन्होंने कहा मिठाई वाला सर्वप्रथम नगर में क्या बेचने आया था? खिलौने बेचने आया था। प्रस्तुत अध्याय के लेखक कौन है? भगवती प्रसाद वाजपेयी हैं। प्रस्तुत अध्याय के लेखक कौन है बच्चों? भगवती प्रसाद वाजपेयी हैं। मिठाई वाले ने अपनी आप बीती किसको सुनाई? चुन्नू मुन्नी की दादी को। मिठाई वाले ने अपनी, क्योंकि रोहिणी को बहुत ही उत्सुकता हो रही थी और उसने दादी के थ्रू उसकी सारी स्टोरी कहानी पूछी। अब आप का ये चैप्टर नंबर नाइन कंप्लीट हो गया बच्चों, क्वेश्चन आंसर रह गया। इसको हम इसी में एक पेपर पे सारे आंसर्स लिख के ऑर्डर में और इसी में हम इंक्लूड कर देंगे, वरना नेक्स्ट वीडियो में भेज देंगे। जो हम नेक्स्ट वीडियो भेजेंगे अब उसमें हम पहले इसके क्वेश्चन आंसर दे देंगे, फिर पाठ को एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट, आप वीडियो को देखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए और यूटी की तैयारी कीजिए। सेकेंड यूटी आपका सेवेंथ दिसंबर से है, ठीक है बच्चों। All the best.